नमस्कर दोस्तो आज बात करेंगे हम ITR Filing किन सिचुईशन में mandatory होगा आज मैं बात करने वाला हूँ 9 सिचुईशन है ये 9 अलग लगतर की परिस्तितियां है जिसके अंदर आपको ITR Filing mandatory हो जाएगा आपको ITR Filing करना ही होगा तो चलिए इसको detail में समझते हैं उससे पहले बतना चाहूँगा जो भी भाई बंदू मेरे चैनल पर पहली बारे इस उडियों को पहली बार देख रहे हैं जिन्होंने भी तक subscribe नहीं किया subscribe कर लिजे दोस्तो साथी साथ bell icon पर भी click कर लिजे ताकि इस तरह का content आपको मिलता रहे तो दोस्तो बात करने वाला सबसे पहले situation के बारे में तो अगर आपकी income basic exemption limit से cross हो जाती है ठीक है exemption और deduction से पहले अगर आपकी limit basic exemption limit जो आपकी income है उस basic exemption limit से cross हो जाती है exemption और deduction कौन सी वाली exemption जो capital gain के अंदर है अंदर section 54, 54B, 54D, 54EC, 54F, 54G, 54GA यह 54GB यह deduction ATC से लेकी TU तक जैसे LIC, PPF, Saving Bank Account का interest, Medi Claim इन से अपका जो interest लेते हैं आप ATC से TU तक उनसे पहले जो भी आपकी income होगी और वो income basic exemption limit से cross हो जाएगी basic exemption limit की बात करें अगर individual person है आप तो normal person के लिए 500,000,000 है, senior citizen के लिए 3,000,000 और super senior citizen के लिए 5,000,000 अगर इन limit से cross जाती है आपकी income तो उस case में आपको ITR filing करना mandatory हो जाएगा दूसरा अगर आपके पास कोई भी assets है इंडिया के बाहर, outside इंडिया तो उस case में भी mandatory हो जाएगा यहाँ पर कोई भी individual hold कर रहा है कोई भी assets ठीक है जो की located है इंडिया के outside तो उस case में उसको यहाँ पर ITR filing mandatory होगा signing authority है किसी भी assets की जो की located है outside इंडिया उस case में भी mandatory होगा या कोई भी beneficiary जिसके पास कोई assets है जो की located है outside इंडिया उस case में भी mandatory होगा ITR filing और दोस्तों अगर आपने एक क्रोड से ज़्यादा deposit किया है bank account के अंदर cash तो उस case में आपको ITR filing mandatory होगा ITR filing करना ही होगा अगर यहाँ पर individual अपने bank account में एक ये एक से अधिक account के अंदर एक क्रोड से ज़्यादा deposit कराता है तो उस case में उसको ITR filing mandatory हो जाएगा यह assessment year 19-20 से ही इसका effect शुरू हो गया था 19-20 के बाद से ही अगर आप एक क्रोड से ज़्यादा अपने bank account में cash जमा कराते हैं तो उस case में ITR filing mandatory होगा लेकिन यहाँ पर कुछ exemption है exemption यह है अगर individual एक क्रोड से ज़्यादा current account में deposit कराता है post office के अंदर post office में उसका account है उस account में एक क्रोड से ज़्यादा जमा कराता है और उसकी income basic exemption limit से कम है तो उस case में ITR filing नहीं करना होगा उसके बाद अगर आप ने दो लाग रुपे से ज़्यादा foreign travel के ओपर खर्च किया है तो उस case में भी ITR filing mandatory होगा इसका effect भी assessment year 19-20 से शुरू हो गया था और अगर आप एक लाग रुपे से ज़्यादा electricity के ओपर consumption करते हैं याने एक लाग रुपे से ज़्यादा आप electricity का बिल पे करने में पूरे साल के अंदर ठीक है तो उस case में आपको ITR filing mandatory होगा एक लाग रुपे से ज़्यादा गा अगर बिजली बिल पे कर देते हैं तो ये भी assessment year 19-20 से शुरू हो गया था और अगर आप business कर रहे हैं और आपकी turnover शाट लाग रुपे से ज़्यादा है एक उसके लिए एक individual अगर उसकी sale turnover या gross receipts एक business के इंदर साट लाग रुपे से ज़्यादा हो गया है तो उस case में उसको ITR filing mandatory होगा ये assessment year 22-30 से इसका effect शुरू हो जागा notification number 37-22, 24-22 के जरिये add किया गया इस condition को अगर आपकी gross receipts profession से किसे profession से अगर आप profession में है जैसे teacher है charter accountant है lawyer है engineer है architect है तो उस case में की income 10 लाग रुपे से ज़्यादा है gross receipts 10 लाग रुपे से ज़्यादा है तो उस case में भी ITR filing आपको mandatory हो जाए का ITR filing करना होगा इसको भी notification number 37 के दोरा add किया गया इस condition को और ये 22-23 assessment year से इसका effect शुरूँगा अभी currently जो ITR जा रही है कि कौन से assessment year की जा रही है 22-23 की तो 22-23 की assessment year से इसका effect शुरूँगा अगर आप profession में है और 10 लाग रुपे से ज़्यादा आपकी gross receipts है तो उस case में आपको ITR filing mandatory हो जाएगा और दोस्तो अगर आपका TDS ये TCS 25,000 रुपे से ज़्यादा हो जाता है तो उस case में ITR filing mandatory होगा उसके बाद दोस्तो अगर आपने saving bank account के अंदर 50,000,000 रुपे या उससे ज़्यादा जमा कराया है तो उस case में ITR filing mandatory हो जाएगा हाजी दोस्तो अगर यहाँ पर कोई भी individual अपने saving bank account के अंदर या एक से अधिक saving bank account के अंदर 50,000,000 या उसससे ज़्यादा during the previous year याने previous year के अंदर जमा कराया है उसने तो उसको यहाँ पर ITR filing mandatory हो जाएगा इसके लिए भी notification number 37,000,000,000 अब्लिक 2022 का देख सकते हैं तो दोस्तो यह situation है इन situations के अंदर आपको ITR filing mandatory हो जाएगा अगर इन situation के अंदर आप fall करते हैं इन situation के अंदर आप आते हैं तब आपको ITR filing करना ही होगा नहीं तो आपको income tax है और notice आ सकते हैं कमाल का content जो मैं आपके सामने लिखा है अब वीडियो के से लिगी जरूर बताए तैंक्यू स्वामच जया हिंद अवंदे मात्रम